दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने चैनल YOUR INTRADAY COACH पे। दोस्तों आज मार्केट साइडवेज रहा, मार्केट में आज ज़्यादा कुछ मोमेंटम हुआ नहीं। देखते हैं कि मार्केट में कल कहाँ मोमेंटम हो सकता है और उसके पीछे लॉजिक क्या है। दोस्तों जैसा कि आपने देखा, आज भी मार्केट में जो शेयर्स थे अडानी के, उनमें से एक दो शेयर्स को छोड़ के बाकी शेयरों में गिरावट रही और अडानी का शेयर या अडानी के शेयर की वजह से मार्केट में कोई मोमेंटम आ नहीं पाया, जबकि कई सारे स्टॉक्स के रिजल्ट आउट हुए थे और उन रिजल्ट के आउट होने के बावजूद मार्केट में एक मोमेंटम नहीं आया। दूसरा, वेडनेसडे को आरबीआई की पॉलिसी है, पॉलिसी की में क्या आता है क्या नहीं आता है, इस वजह से भी मार्केट में एक डायरेक्शन पकड़ने में दिक्कत हुई। आज मार्केट में निफ्टी हो या बैंक निफ्टी, पूरा का पूरा साइडवेज रहा। ये हम निफ्टी की अगर बात करें तो निफ्टी भी पूरे दिन एक साइडवेज रहा। यहाँ पर ओपन हुआ मार्केट, एक डाउनफॉल आया और उसके बाद मार्केट एक डायरेक्शन में घूमता रहा। ना मार्केट में नीचे गया मार्केट और ना ही मार्केट ऊपर गया, मार्केट एक डायरेक्शन में घूमता रहा। तो कल क्या हो सकता है उसकी हम बात कर लेते हैं। कल मार्केट में आप देखेंगे कि एक जो आपको आज की रेंज मिली है, कौन सी वाली रेंज? ये वाली रेंज। आज जो रेंज है मार्केट में, इस रेंज को मार्केट किसी भी साइड ऊपर या नीचे ब्रेक कर सकता है। अगर ऊपर की साइड ब्रेक करेगा तो 17,850 का लेवल आपको मिलेगा और नीचे की साइड ब्रेक करेगा तो आपको 17,610 का लेवल देखने को मिल सकता है। तो निफ्टी में जब भी कभी कोई दिन ऐसा आता है कि मार्केट में मोमेंटम नहीं होता है, मार्केट साइडवेज रहता है, तो वो दिन ट्रेडर्स के लिए बहुत अच्छा दिन होता है। क्यों? क्योंकि उसके अगले दिन आपको मोमेंटम मिलने की पूरी की पूरी पॉसिबिलिटी होती है। तो हम देखेंगे कि मन, अ, कल यानी ट्यूसडे को मार्केट में मोमेंटम कहाँ आ सकता है और कितना मोमेंटम आ सकता है। तो ये जो आज की रेंज है 17,780 की रेंज है, तो हम कल इस रेंज के किसी भी डायरेक्शन में निकलने पर, ऊपर की रेंज है 17,780, तो हम यहाँ पर बाई कर सकते हैं, बाई कर सकते हैं निफ्टी को। कहाँ बाई करेंगे? 17,780 के ऊपर हम बाई करेंगे। स्टॉप लॉस हम क्या डालेंगे? स्टॉप लॉस डालेंगे 45 का स्टॉप लॉस डालेंगे, यानी 35 पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा। और जो टारगेट निकल कर आएगा, पहला टारगेट रहेगा 17,850, 17,850 हमारा दूसरा टारगेट रहेगा, पहला टारगेट रहेगा, और 17,941 हमारा दूसरा टारगेट रहेगा। तो कल इन दो टारगेट के लिए हम निफ्टी को बाई करके चल सकते हैं। और जो हमारी आज की लोअर रेंज थी वो लोअर रेंज थी 17,700। अगर मार्केट कल 17,700 के नीचे निकलता है तो हम निफ्टी को सेल करके चल सकते हैं। तो निफ्टी को हम सेल कहाँ करेंगे? सेल करेंगे निफ्टी को 17,700 के नीचे सेल करेंगे। स्टॉप लॉस क्या डालेंगे? 17,735 का स्टॉप लॉस डालेंगे और जो टारगेट निकल कर आएगा वो पहला टारगेट आएगा 17,610 का, दूसरा टारगेट आएगा 17,533 का और तीसरा टारगेट आएगा 17,439 का। यानी पहला टारगेट ये रहेगा हमारा, दूसरा टारगेट ये रहेगा और तीसरा टारगेट हमारा ये रहने वाला है। तो इन तीन टारगेट के लिए हम निफ्टी को सेल करके चल सकते हैं और इन दो टारगेट के लिए हम निफ्टी को बाई करके चल सकते हैं। बात कर लेते हैं अब बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी में क्या हो सकता है? निफ्टी बैंक का चार्ट ले लेते हैं। आप देख रहे हैं निफ्टी बैंक में भी मार्केट में मोमेंटम नहीं हुआ। आज एसबीआई में मोमेंटम आना था, मैं आपको बताऊं, ये है, आप देख सकते हो मेरा प्रॉफिट है आज एक लाख तेईस हज़ार चार सौ छियानवे का इस समय प्रॉफिट चल रहा है। मार्केट चल रहा है, आप देख सकते हो यहाँ पे थर्टीन हंड्रेड का क्रूड ऑयल में हमने एक कॉल ली है बाई की, एक लॉट बाई किया है, सिक्सटी वन हंड्रेड का कॉल लिया है, वन एट्टी फाइव पे वन नाइन्टी एट पे चल रहा है। आप देख सकते हो अभी थर्टीन ट्वेंटी का प्रॉफिट हो रहा है, वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड ट्वेंटी का प्रॉफिट हो रहा है, एक लाख तेईस हज़ार पाँच सौ सोलह हो गया, अब फिर एक लाख तेईस हज़ार चार सौ छियानवे हो गया। तो आप देख सकते हो, मैं इसको एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ और एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। आप देख रहे होगे कि ये प्रॉफिट घट बढ़ रहा है और नीचे भी मार्केट में ऊपर नीचे वैल्यू हो रही है। तो ये मेरा प्रॉफिट था आज, एस बी आई का प्रॉफिट था वो एक लाख पंद्रह हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये का था। मैंने इसके बारे में आपको अपने पिछले वीडियो में जो मैंने आपको डाला था, कल डाला था वीडियो, मैंने आपसे कहा था कि अगर मार्केट ने साथ दिया तो ये प्रॉफिट दो से चार लाख रुपए का हो सकता है और मार्केट में बहुत ज़्यादा निगेटिव न्यूज़ रही तो ये लॉस भी हो सकता है। लेकिन चूंकि मुझे अंदाज था कि एस बी आई का रिजल्ट अच्छा आ सकता है, इसलिए मैं कुछ क्वांटिटी बाई करके गया था और उसमें मुझे एक लाख पंद्रह हज़ार का प्रॉफिट मैंने बुक कर लिया। मैंने आपको टेलीग्राम पर दिया भी था जब मैंने इस प्रॉफिट को बुक किया था।
मैं आपको दिखाता हूँ। टेलीग्राम पे मैंने ये सुबह सुबह एक लाख पंद्रह हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये का प्रॉफिट मैंने ये मार्केट ओपन होते ही साथ मैंने बुक कर लिया था। उसके बाद फिर मैंने बैंक निफ्टी में इकतालीस हज़ार की पुट को सेल किया था 250 क्वांटिटी, तब मैंने आपको डाल दिया था और मैंने लिख दिया था कि ये मेरी पोजीशन है। हाँ, और एक चीज़ और बताएं, मेरा जो प्राइस एक्शन कोर्स है वो 10 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है और इसमें मैं आपको सारा डिटेल में सिखाने की कोशिश करता हूँ, जिसमें आपका इक्विटी हो गई, कमोडिटी हो गई, फ्यूचर हो गई, करेंसी हो गई। इसमें मैं आपको कई सारी चीज़ें बताता हूँ। वन आवर ट्रेडिंग सिस्टम क्या है, 9:15 से 9:30 के बीच में आप कौन सी TREDING STRATEGY लगा सकते हो, 11:30 से 1:30 के बीच में आप कौन सी TREDING STRATEGY लगा सकते हो, 1:30 से 3:15 पीएम के बीच में TREDING STRATEGY क्या होनी चाहिए, अगर मार्केट गैप अप खुलता है, गैप डाउन खुलता है तो आपको कैसे ट्रेड करना चाहिए, INTRADAY ट्रेडिंग के रूल्स क्या हैं, मनी मैनेजमेंट क्या है INTRADAY के लिए, साइकोलॉजी क्या होना चाहिए INTRADAY के दौरान। इसके अलावा stock selection during live market and one day before, यानी आपको एक दिन पहले से पता होता है कि आज हमको किस स्टॉक में ट्रेड करना चाहिए और किस प्राइस पे ट्रेड करना चाहिए। आपको प्राइस भी पता होता है और आपको स्टॉक भी पता होता है। पोजिशनल TREDING STRATEGY भी बताते हैं, जैसे आप अभी मुझे 2-3 दिन से देख रहे हो, पहले दिन हमको एसबीआई में 2 लाख का प्रॉफिट हुआ, दूसरे दिन फिर 2 लाख का प्रॉफिट हुआ और अभी मैंने सवा लाख का प्रॉफिट। तो आप पोजिशनल ट्रेडिंग का अगर करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। और इसके बाद स्पेशल अटेंशन है फॉर क्रूड ऑयल और COPPER के लिए, क्योंकि लोग, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो क्रूड ऑयल और COPPER में ट्रेड करते हैं। दूसरा मेरा ऑप्शन का बैच है। आप जानते हैं कि ऑप्शन में ट्रेड लेना बड़ा आसान होता है। आप ट्रेड ले लेते हैं कोई भी स्ट्रेटजी, आप बटरफ्लाई लगा देते हैं, आप स्ट्रेडल लगा देते हैं, आप स्ट्रेंगल लगा देते हैं, आप कैलेंडर लगा देते हैं, आप आयरन फ्लाई लगा देते हैं, आप कोई भी स्ट्रेटजी लगा देते हैं। स्ट्रेटजी बनाना और स्ट्रेटजी से पोजीशन लेना बहुत आसान होता है, लेकिन अगर मार्केट आपके डायरेक्शन के अपोजिट चला जाए तो आप उसको एडजस्ट कैसे करोगे। तो इसमें, इस बैच में मैं पूरा एडजस्टमेंट बताता हूं और साथ ही साथ मैं आपको एक मंथ तक लाइव सपोर्ट भी देता हूं, आपको लाइव ट्रेडिंग भी देता हूं, लाइव ट्रेडिंग करवाता हूं और कोशिश करता हूं कि आपकी वन मंथ की जो आप फीस देते हैं वो फीस भी आपकी मैं निकलवा दूं, आपका कॉन्फिडेंस आ जाए और आपको ये पता चल जाए कि लाइव मार्केट में कब, कहां और कैसे हम एडजस्टमेंट करते हैं। तो सारी चीज़ें मैं आपको इसमें समझाता हूं। तो ये ऑप्शन एडजस्टमेंट बैच है, ये भी 10 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है और प्राइस एक्शन बैच भी 10 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है। इसके बाद मैंने आप लोगों को एक स्टॉक दिया है हिंद पेट्रो। मैंने आपको लिखा है कि इसको आप पोजिशनल ले सकते हो, टारगेट 260 है और स्टॉप लॉस 220 रहेगा।
और हिंद पेट्रो उस समय दो सौ तीस रुपये का चल रहा था, इस समय दो सौ इकतीस मैंने भी लिया था बाद में हिंद पेट्रो, चूँकि मेरा सारा पैसा इसमें ब्लॉक था इसलिए मैं हिंद पेट्रो को ज़्यादा नहीं ले पाया। बाईस सौ क्वांटिटी मैंने ली थी और इसमें मैं कुछ प्रॉफिट लेके निकल गया था। कितना प्रॉफिट लेके निकला था वो भी मैंने आपको अभी दिखाया है। हिंद पेट्रो में मैंने दो हज़ार अड़सठ रुपये का, आप देख सकते हो दो हज़ार अड़सठ रुपये का प्रॉफिट लेके मैं निकल गया था। चूँकि मेरा पैसा इसमें फंसा था इसलिए मैंने इसको पोजिशनल नहीं लिया था, लेकिन ये स्टॉक पोजिशनल के लिए बहुत बढ़िया स्टॉक है, आप लेकर चल सकते हो। इसका टारगेट दो सौ साठ रुपये का है। लेकिन इन सब चीज़ों के लिए आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एडवाइस लेना ना भूलें, क्योंकि इसमें रिस्क तो रहता ही है शेयर मार्केट में, ये सब आप लोग जानते हैं। चलिए आगे बात कर रहे थे हम लोग बैंक निफ्टी के लिए। तो आप देखेंगे बैंक निफ्टी में भी मार्केट ओपन होने के बाद, यहाँ मार्केट ओपन हुआ, पहली कैंडल बनी, उसके बाद मार्केट ने नीचे की तरफ मूवमेंट किया और फिर पूरे दिन भर मार्केट इसी जोन के अंदर घूमता रहा। कल मैंने आपको ये लेवल दिया था forty one thousand five sixty four, forty one thousand one eighty nine, five sixty four को इसने जैसे ही ब्रेक किया ये मार्केट 300, अ, समथिंग आया और उसके बाद मार्केट वहीं पे पूरा दिन इसने गुजार दिया। तो कल के दिन हम इसमें कहाँ पर ट्रेड ले सकते हैं वो चीज़ आप देख सकते हो कि कल के दिन हमारा जो ट्रेड बनेगा वो इस लेवल पर बनेगा। जैसे ही इस लेवल को ब्रेक करेगा, यानी इस रेंज को ब्रेक करेगा, हम इसमें ट्रेड ले सकते हैं। तो बैंक निफ्टी को आप बाई कर सकते हो, बाई कर सकते हो बैंक निफ्टी को 41,564 के ऊपर आप बाई कर सकते हो। स्टॉप लॉस डाल सकते हो 41,470 का स्टॉप लॉस डाल सकते हो। और जो टारगेट निकल कर आएगा, पहला टारगेट इसका ये वाला रहेगा 750 का। तो 41,000 आप चाहें तो 564 पे ले रहे हैं, छोटा टारगेट लेके भी निकल सकते हैं, लेकिन मैं हमेशा टारगेट पर ही निकलने की कोशिश करता हूं। तो 41,700 पर आप निकल जाएं और दूसरा टारगेट रहेगा 41,905 का। तो आपको ये दो टारगेट के लिए आप यहाँ पर इसमें बाई करके चल सकते हो। सेल आप कहाँ करोगे, तो बैंक निफ्टी को आप सेल करके चल सकते हो। किस जगह सेल करोगे, जैसे ही ये, ये लेवल ब्रेक करेगा, यानी 41,320 का लेवल अगर ब्रेक होता है तो आप इसको सेल करके चल सकते हो। एसएल डालोगे 41,400 का एसएल डालोगे और जो टारगेट निकल कर आएगा वो टारगेट निकल के आएगा आपका, पहला टारगेट आएगा 41,200 या 189 भी आप कह सकते हो। दूसरा टारगेट निकल के आएगा 41,068 का और दो, दूसरा टारगेट निकल के आएगा वो 40,950 का। इन तीन टारगेट के लिए आप बैंक निफ्टी को कल सेल करके चल सकते हो। हाँ, परसों वेडनेसडे को आरबीआई की पॉलिसी है, तो आरबीआई की पॉलिसी के पहले मार्केट कैसा बिहेव करते करेगा, अपसाइड जाएगा, डाउन साइड जाएगा, वो सारा का सारा आपको कल प्राइस एक्शन के थ्रू यहाँ पर पता चल जाएगा। तो आप 41,560 के ऊपर निकलता है तो आप बाई करके चल सकते हो, जैसे ही 41,320 का लेवल ब्रेक करेगा आप सेल करके चल सकते हो 41,400 का स्टॉप लॉस लगाकर। तो दोस्तों एक दो बार वीडियो को दोबारा रिपीट करके जरूर देखिएगा, इन LEVELS को ड्रॉ कर सकते हैं आप अपने चार्ट पे और इसके अकॉर्डिंग ट्रेड ले सकते हैं। तो दोस्तों इसी के साथ वीडियो समाप्त करता हूँ, धन्यवाद।